हलो बच्चु, मेरी आज की कविता का शुर्षक है प्रभु ईशा, प्रेम का मसीहा, तो चलिए, शुरू करते हैं इस कविता आओ बच्चु तुम्हे सुनाएं गाथा एक पुरानी, प्रभु ईशा कैसे जन्ने थे, इसकी सुनो कहानी यूसुफ और मारिया के घर, प्रभु का बेचा आया, आते ही उसने बैथिलहम में चमतकार दिखलाया एक सितारा अदभुच्चम का धर्म गुरू ने जाना, ये तो बैथिलहम का राजा जोतिश से पहचाना खबर हो गई बादशाह को कांप उठा वह डर से, मरवा डाले सारे बच्चे खीच-खीच कर घर से लेकिन नाजे रत का ईसा मार नहीं वह पाया, बाद मृत्य के बादशाह की नाजे रत वह आया होकर युवा काम बढ़ाई का संग पिता के करता, और सभी में प्रेम दया की मधुर भावना भरता एक दिवस मरदन के तट पर योहन से चक्राया, दिव्य अलोकिक शक्ति प्राप्त कर छोड़ी सारी माया प्रेम और मानवता का वह ज्यान सभी को देता, घूम घूम कर इधर उधर वह सब के दुख हर लेता इश्वर समझा सब ने उसको तो कैफस खबराया, कर शड़ यंत्र येश्व को उसने सूली पर लटकाया 2700 वर्ष हो गए भूल नहीं हम पाते, जनम दिवस आते ही उसका सो सो दीप चलाते, धन्यवाद 2600 वर्ष हम इभ मचला, चीप में भकारई कर दो को में हम आते ही उसका को दूम झाए हम धर सम्गाया और माज कर आते ही, जनि वह दुआ हम ऊश्चा़ भूल 25 कर वह से जो lam